Hello friends, welcome to soft touch knitting channel. Friends, आज मैं दो रंगों का प्यारा सा design लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, जब भी आप ये design डालें, आपने फोर के मल्टीपल फंदे डालने हैं और थ्री फंदे फ्रेंड्स आपने एक्स्ट्रा डालने हैं, यानी कि चार चार के हिसाब से फंदे डालने हैं और तीन फंदे design को एडजस्ट करने के लिए डालने हैं। फ्रेंड्स, ये design कैसे डलता है, आइए इसको बनाना अब हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये design उल्टी तरफ से शुरू होगा। सबसे पहले पहला फंदा, इसको हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। आगे दो फंदे आएंगे हमारे सीधे, धागे को हम आगे करेंगे इस तरह से, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आएगा उल्टा, उल्टा फंदा, धागा आगे किया, तीन फंदे आएंगे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आएगा उल्टा, ये उल्टा लिया, धागा आगे किया, दो फंदे आएंगे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ किया और लास्ट वाला फंदा आएगा उल्टा। आपने फ्रेंड्स यहाँ पे पहली रो में ही एक बात का ध्यान रखना है कि शुरू में दो फंदे आएंगे हमारे सीधे और लास्ट में भी दो फंदे आएंगे सीधे, एक एक फंदा आएगा हमारा उल्टा और बीच में तीन तीन फंदे आएंगे हमारे सीधे। आगे फ्रेंड्स design की हमारी दूसरी रो वैसे ही आएगा। अब फ्रेंड्स हम धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे आएंगे हमारे अब उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया, एक फंदा आएगा सीधा, ये सीधा लिया, धागा अपनी तरफ किया, तीन फंदे आएंगे उल्टे, एक दो और ये तीन, धागा आगे किया, एक फंदा आएगा सीधा, ये सीधा लिया, धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे आएंगे उल्टे, एक दो, धागा आगे किया और लास्ट वाला फंदा आएगा सीधा। इस तरह से अब आएगी फ्रेंड्स हमारी थर्ड रो। इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, धागे को हम आगे करेंगे, दो फंदे आएंगे हमारे सीधे, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आएगा हमारा उल्टा, धागा आगे किया, तीन फंदे आएंगे हमारे सीधे, दो तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आया हमारा उल्टा, धागा आगे किया, दो फंदे आए हमारे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ किया और लास्ट वाला फंदा आया उल्टा। तीन रो कंप्लीट design की आएगी अब हमारी चौथी रो। इस फंदे को तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे आएंगे हमारे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया। ये फंदा फ्रेंड्स जो आपको सीधा दिख रहा है ये आएगा हमारा सीधा, धागा अपनी तरफ किया। तीन फंदे आएंगे फ्रेंड्स हमारे उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा आगे किया। जो फ्रेंड्स आपको फंदा सीधा दिख रहा है इसको अब हम सीधा लेंगे, धागा अपनी तरफ किया। दो फंदे आएंगे हमारे उल्टे, एक, दो, धागा आगे किया और लास्ट वाला फंदा आएगा हमारा सीधा। आगे फ्रेंड्स आएगी हमारी design की फिफ्थ रो। इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, धागे को आगे किया, दो फंदे आएंगे हमारे सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आएगा हमारा उल्टा, धागा आगे किया, तीन फंदे आएंगे हमारे सीधे, ऐसे एक, दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आएगा उल्टा, धागा आगे किया, दो फंदे आएंगे सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ किया और लास्ट वाला फंदा आएगा हमारा उल्टा। design की हमारी पांच रो कंप्लीट हो गई हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स सिक्स्थ रो में हमारा कलर चेंज होगा। सिक्स्थ रो में मैं यहाँ पे डार्क कलर लगा रही हूँ, रेड कलर। पहला फंदा ऐसे ही स्लिप करेंगे। आगे फ्रेंड्स ये जो दो उल्टे फंदे दिख रहे हैं आपको, इनको भी हम ऐसे बिना बुने ही उतार लेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा जो सीधा फंदा है यहाँ पे हमारा design डलेगा। हम ये जो सिलाई वाला फंदा है इसको काउंट करेंगे, one two three four five. ये जो नीचे से हमारा पांचवा होल है, one two three four five, यहाँ पे हम ऐसे नीडल डालेंगे इस तरह से ऐसे, और यहाँ से फ्रेंड्स दूसरे कलर से एक लूज फंदा निकालेंगे इस तरह से। ये जो फंदे हैं इनके बराबर में इस फंदे को लेके आएंगे। एक हो गया। यहाँ से फ्रेंड्स आपको ये जो दूसरा होल दिख रहा है यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक और सीधा फंदा निकालेंगे, ऐसे दो हो गए। यहाँ पे फिर से इस होल में हम नीडल डालेंगे और एक और लूज फंदा निकालेंगे, ऐसे तीन हो गए। यहाँ पे फिर से नीडल डालेंगे, उसके ऊपर एक और फंदा निकालेंगे, ऐसे चार हो गए। और यहाँ पे फ्रेंड्स हम एक और फंदा निकालेंगे इस तरह से, ये पांच फंदे हो गए हमारे पास इस तरह से। आगे फ्रेंड्स ये जो तीन फंदे उल्टे दिख रहे हैं आपको, इनको हम फिर से बिना बुने ही उतारेंगे तीनों को। यहाँ पे फ्रेंड्स एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांचवें होल में हम ऐसे सिलाई डालेंगे इस तरह से और एक लूज फंदा निकालेंगे ऐसे, ऐसे लूज फंदा निकाला एक। इसके ऊपर वाला जो होल है यहाँ पे हम नीडल डालेंगे, एक और फंदा निकालेंगे इस तरह से, ऐसे दो फंदे हो गए। उससे ऊपर वाले होल में ऐसे फिर से नीडल डालेंगे, एक और फंदा निकालेंगे, तीन फंदे हो गए। उससे ऊपर एक और फंदा निकालेंगे, चार और यहाँ पे ऐसे पाँच, ऐसे आएगा फ्रेंड्स। आगे फ्रेंड्स ये जो हमारे तीन फंदे बचेंगे इनको हम ऐसे ही सिलाई में रहने देंगे और उल्टी तरफ से हमारी design की आएगी सेवन्थ रो। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे पांच फंदे बन गए हैं। अब हम इन पांचों फंदों को एक दो तीन चार पाँच, पांचों फंदों को हम ऐसे एक साथ पकड़ेंगे इस तरह से और पांचों फंदों का उल्टे में ऐसे एक फंदा कर देंगे इस तरह से और इनको सिलाई से ऐसे निकाल देंगे। आगे फिर से तीन फंदे ये जो आएंगे ये हमारे आएंगे इस तरह से बिना बुने। आगे फिर से इन पांच फंदों को पकड़ेंगे, एक दो तीन चार और ये पांच, पांचों को एक साथ पकड़ा और पांचों का उल्टे में ऐसे एक कर दिया इस तरह से और इनको सिलाई से निकाल दिया। आगे वाले फंदे आएंगे हमारे फिर से बिना बुने। आगे फ्रेंड्स design की आएगी हमारी आठवीं रो। इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो फंदा आपको उल्टा दिख रहा है, अब हम इस फंदे को उल्टा नहीं लेंगे, इस फंदे को अब हम सीधा लेंगे। ऐसे इसको हमने सीधा लिया, ये फंदा आएगा अब हमारा उल्टा, धागे को अपनी तरफ किया, ये फंदा आया हमारा उल्टा। साथ में फ्रेंड्स ये जो design वाला फंदा है इसको भी हम उल्टा लेंगे, इस तरह से नीचे से लेंगे इसको ऐसे और इसको ऐसे उल्टे में बुन देंगे। उससे आगे वाला फंदा भी आएगा हमारा उल्टा ऐसे इस तरह से। धागे को आगे करेंगे, आगे आएगा हमारा सीधा फंदा, धागा अपनी तरफ किया। ये जो design है फ्रेंड्स इसके साथ वाला और इससे आगे वाला फंदा, इन तीनों फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा ही बुनेंगे ऐसे एक। इसको फ्रेंड्स आप ऐसे भी बुन सकते हैं इस तरह से ऐसे, और आगे वाला भी आएगा हमारा उल्टा। अब हम धागे को आगे करेंगे और ये फंदा आएगा हमारा सीधा सीधा और लास्ट वाला भी आएगा हमारा सीधा। सिर्फ फ्रेंड्स हमारी ये जो पहली स्ट्रॉबेरी बनेगी design की उसी में हमारी आठ रो आएंगी, बाकियों में फ्रेंड्स हमारी छः छः रो से हमारी ये जो design की स्ट्रॉबेरी है ये तैयार हो जाएगी। आगे आएगी फ्रेंड्स हमारी design की नाइन्थ रो। इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। अब यहाँ पे ये फंदा आएगा हमारा उल्टा, ये उल्टा लिया, धागा आगे किया, आगे तीन फंदे आएंगे हमारे सीधे, एक दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आएगा उल्टा, धागा आगे किया, तीन फंदे आएंगे हमारे सीधे, एक दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आया उल्टा और लास्ट वाला भी आएगा अब उल्टा। आगे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपने आप पता चल जाएगा, जो फंदा आपको सीधा दिखेगा वो आपने सीधा बुनना है और जो फंदा आपको उल्टा दिखेगा वो आपने उल्टा बुनना है। इसको तो हम ऐसे स्लिप करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स ये सीधा दिख रहा है तो इसको अब हम ऐसे सीधा ही बुनेंगे। सीधा बुना, धागा अपनी तरफ किया, तीन फंदे आएंगे अब हमारे उल्टे, एक दो और ये तीन, धागा आगे किया, यहाँ पे ये फंदा आएगा हमारा सीधा, ऐसे धागा अपनी तरफ किया, तीन फंदे आएंगे हमारे उल्टे, एक दो और ये तीन, धागा आगे किया, एक फंदा आएगा हमारा सीधा सीधा और लास्ट वाला भी आ गया हमारा सीधा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपने एक बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पे बीच में ये जो हमारा स्पेस बचा हुआ है यहीं पे अब हमारा अगला design आएगा, यानी कि जो हम स्ट्रॉबेरी बना रहे हैं वो हमारी यहाँ पे बीच में आएगी और यहाँ साइड में और यहाँ पे साइड में आएगी। अब फ्रेंड्स हमारी design की आएगी नेक्स्ट लाइन। इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ ही रहेगा। ये आएगा हमारा उल्टा फंदा, धागा आगे किया, तीन फंदे आएंगे हमारे सीधे, एक दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आया हमारा उल्टा, धागा आगे किया, तीन फंदे आए हमारे सीधे, दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा आया हमारा उल्टा और लास्ट वाला भी आया उल्टा। इस तरह से अब फ्रेंड्स design की हमारी नेक्स्ट लाइन। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ये जो सीधा फंदा दिख रहा है इसी के ऊपर अब हमारी अगली स्ट्रॉबेरी बनेगी। यहाँ पे जो पांच होल होंगे आपके, यानी कि पांच सिलाइयों के बाद हम स्ट्रॉबेरी को बनाएंगे, design को बनाएंगे। इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। यहाँ पे हम काउंट कर लेते हैं one two three four and five, पांच हमारे कंप्लीट हो गए हैं। तो यहाँ पे हम फ्रेंड्स कलर को चेंज करेंगे, one two three four and five. यहाँ पे है जो होल है यहाँ पे हम ऐसे नीडल डालेंगे यहाँ पे, और रेड वाले धागे को हम अब यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। इस तरह से ऐसे लूज फंदा निकालेंगे, एक यहाँ पे डाला, ऐसे लूज फंदा निकाला, दो, अब यहाँ पे डालूंगी मैं लूज फंदा निकालूंगी थोड़ा, तीन, यहाँ पे डाला ऐसे, चार, और ये लास्ट वाले मैं इस तरह से डालेंगे और ये पाँच, इस तरह से आएगा। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आगे आएंगे हमारे बिना बुने इस तरह से। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको फिर से सीधा फंदा दिख रहा है, one two three four and five. ये जो पांचवा होल है जहाँ से हमने सीधा फंदा शुरू किया था वहाँ पे हम ऐसे सिलाई डालेंगे और एक सीधे में लूज फंदा निकालेंगे इस तरह से, ऐसे इस तरह से इसके बराबर लेके आएंगे इसको। आगे फ्रेंड्स आपको ये जो होल दिख रहा है ये वाला, यहाँ पे हम ऐसे सिलाई डाल के एक और सीधा फंदा निकालेंगे इस तरह से। यहाँ पे फिर से डाला और एक और लूज फंदा, ये फोर्थ लूज फंदा और ये हमारा आ गया फिफ्थ लूज फंदा, इस तरह से आएगा। आगे फिर से तीन फंदे आएंगे बिना बुने। यहाँ पे जो सीधा फंदा दिख रहा है यहाँ पे हम लास्ट में नीडल डालेंगे इस तरह से और एक लूज फंदा निकालेंगे ऐसे सीधे में, इस तरह से ऐसे निकाला, अब दूसरे में डाला और ये ऐसे निकाला दो, ये तीसरे में डाला और ये तीन, ये चौथे होल में डालेंगे यहाँ पे ये ऐसे, ये चार और ये लास्ट वाले होल में ये पांच, इस तरह से आएगा फ्रेंड्स ये। और इसको हम ऐसे ही सिलाई में डाल लेंगे। अब नेक्स्ट रो उल्टी तरफ से, इसको तो फ्रेंड्स हम ऐसे स्लिप करेंगे। अब यहाँ पे जो पांच फंदे बनाए हैं फ्रेंड्स हमने, उन पांचों को हम ऐसे एक साथ पकड़ेंगे और पांचों का उल्टे में ऐसे एक कर देंगे, इस तरह से ऐसे एक कर दिया और पांचों को सिलाई से ऐसे निकाल दिया। तीन फंदे आएंगे बिना बुने, बिना बुने ले लिए। आगे फिर से पांच फंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांचों को हम पहले एक साथ पकड़ेंगे, ऐसे पकड़ लिए और पांचों का ऐसे उल्टे में एक कर दिया, इस तरह से ऐसे छोड़ दिया। आगे फिर से तीन फंदे बिना बुने, आगे फिर से उसी को रिपीट करेंगे। पांचों फंदों को एक साथ पकड़ेंगे इस तरह से, दो तीन चार और ये पांच, पांचों को एक साथ पकड़ा और पांचों का उल्टे में ऐसे एक कर दिया इस तरह से, और पांचों को सिलाई से निकाल दिया और इसको ऐसे ही स्लिप कर लिया। आगे फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वाइट कलर का धागा लगेगा, इसको तो हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हम धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे आएंगे फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया। यहाँ पे फ्रेंड्स जहाँ पे हमारा ये पहला design है उसके बिल्कुल ऊपर ये वाला फंदा आएगा हमारा, ऐसे सीधा धागा अपनी तरफ किया, तीन फंदे आएंगे हमारे उल्टे, एक दो और ये तीन, धागा आगे किया। यहाँ पे फ्रेंड्स हम उसी को रिपीट करेंगे, ये वाला फंदा आएगा हमारा सीधा, धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे आएंगे हमारे उल्टे, एक और ये दो, धागा आगे किया और लास्ट वाला फंदा आएगा हमारा सीधा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फोर्टीन रो डालने के बाद हमारे पास इस तरह का pattern जो है वो बनके तैयार है। आगे फ्रेंड्स आपने इन्हीं चौदह रो को बार बार रिपीट करते जाना है और आपके सामने ऐसा सुंदर सा design जो है वो बनके तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा और बहुत ही आसान design है। बेबी sweater में तो फ्रेंड्स ये design बहुत ही सुंदर लगेगा। फ्रेंड्स आपको मेरा ये design कैसा लगा, इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you so much.